चंद्रशेखर आज़ाद को इस वजह से वोट देंगे क्योंकि बड़े छोटों को सबको समझ रहे हैं।
जी।
ठीक है जी, बड़े छोटों को सबको मिला के चल रहे हैं।
हाँ हाँ।
अखिलेश को इस वजह से वोट देते, वो हमारी पार्टी थी, लेकिन आज तक लोगों ने हमारे लिए कुछ नहीं किया।
कुछ नहीं किया।
ठीक है जी, अब तक उसे ही वोट देते चले आ रहे थे हमारे बाबा दादा के ज़माने।
हाँ हाँ।
दादा के ज़माने से कांग्रेस को देते थे, उसके बाद में अखिलेश को वोट दिया, आज तक अखिलेश को ही गया, लेकिन अब अखिलेश को छोड़ दिया।
हाँ। जी।
लोकसभा की जो नगीने की सीट है ये तो चंद्रशेखर आज़ाद की ही निकलेगी, सौ परसेंट निकलेगी क्योंकि ये टोटल जो रुझान है वो चंद्रशेखर का है।
हम्म। जी।
हर हर बिरादरी का वोट डलेगा इनको।
तो अब जितने कैंडिडेट इस वक्त हैं नगीना लोकसभा सीट पे, उसमें हमें जो नज़र आते हैं वो चंद्रशेखर ही आते हैं, क्योंकि India गठबंधन को वोट नहीं जाएगा इस बार। उसने क्योंकि हमारे साथ नाइंसाफ़ी की है, हम इस उम्मीद में थे कि वो हमें जो है हिस्सेदारी देगा India गठबंधन, लेकिन उसने नहीं दिया, तो इसलिए वोट अब चंद्रशेखर को ही जाएगा यहाँ से।
आपके क्या विचार हैं?
भैया चंद्रशेखर को देंगे वोट, और क्या देंगे?
चंद्रशेखर।
गिरीश चंद को देख देख लिया, ओम कुमार को देख लिया, कोई हमारे गांव में ना था। कोई मर रहा जी रहा, कोई खाना, कोई कुछ नहीं। लॉकडाउन लगा, नोटबंदी हुई, कोई आया हमारे गांव में? कोई गरीब मर रहा है, भुक्का है, किसी चीज़ से मर रहा है, कोई किसी का कोई पता नहीं। चंद्रशेखर तो उम्मीद है, चंद्रशेखर को वोट देंगे।
चंद्रशेखर के या मतलब जोर ज़्यादा है और हम यही चाहते हैं कि अपना भाई चंद्रशेखर जीते यहाँ से।
जी।
इस पार्टी से हम जान माल से तन मन से हम इनका साथ देंगे।
भाई चंद्रशेखर आज़ाद को जाएगा पूरा वोट, पूरा मुस्लिम वोट भाई चंद्रशेखर आज़ाद का है।
हाँ।
पूरे नगीना लोकसभा का जो भी वोट है भाई, जिसका भी है, हिंदू मुस्लिम जो भी वोट है वो सब भाई चंद्रशेखर आज़ाद का वोट है वो सब।
आपके क्या विचार है लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर, क्या सोचते हैं आप?
बस चंद्रशेखर आज़ाद को देखना चाहते हैं हम तो।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के निषाद, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सबका darshaknews24 में। दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2024 की ground zero report इस वक्त हम आप लोगों को नगीना लोकसभा क्षेत्र से दिखाने वाले हैं। दोस्तों बता दें कि नगीना लोकसभा सीट की चर्चा इन दिनों पूरे देश में चल रही, क्योंकि नगीना लोकसभा सीट हॉट सीट बन चुकी है। सबकी नज़रें गड़ी हुई है कि इस बार नगीना लोकसभा सीट में क्या कुछ होने वाला है। दोस्तों बता दें कि नगीना लोकसभा सीट वही सीट है जिस सीट ने बहन कुमारी mayawati जी को पहली बार जिताकर संसद तक पहुंचाने का काम किया था। यानी कि कहा जाए तो बहन कुमारी mayawati जी की राजनीतिक शुरुआत Bijnor जिले के नगीना विधानसभा से और लोकसभा से ही हुई थी। ऐसे में दोस्तों इन दिनों तमाम तरह की चर्चाएं चल रही हैं और सब लोगों ने अपने अपने प्रत्याशियों को रण में उतार दिया है। दोस्तों बता दें कि इन दिनों नगीना लोकसभा सीट में लोगों की चर्चा सिर्फ इसलिए है और लोगों की निगाहें सिर्फ इसलिए बनी हुई है क्योंकि यहाँ पर जो मुस्लिम वोटर्स हैं वो किसी भी चुनाव में अपनी निर्णायक भूमिका निभाते हैं।
वो तय करते हैं कि इस बार हम संसद किसको भेजेंगे। अपने मन मुताबिक नेता का चयन वही करते हैं, क्योंकि यहाँ पर एससी वोटरों की अगर बात की जाए तो बहुसंख्यक है और मुस्लिम वोटर की अगर बात की जाए तो वो भी बहुसंख्यक है। लोग बाग इस बार देखना चाहते हैं कि आखिरकार मुस्लिम समुदाय के लोगों का रुझान क्या है, इस बार किसको Nageena की धरती से संसद तक भेजने का काम करने वाले हैं। बहुत सारे यहाँ पर हमारे साथ सम्मानित बड़े बुजुर्ग हैं और साथ ही हमारे युवा नौजवान साथी भी हैं। इन सब लोगों से बातचीत करेंगे और आप लोगों का परिचय भी करवाएंगे, हकीकत दिखाने का काम करेंगे कि दरअसल नगीना लोकसभा क्षेत्र की जमीनी हकीकत क्या है। आश्वस्त हो जाइएगा। चलिए शुरुआत यहाँ से करते हैं कि नौजवान साथी हैं, इनसे बातचीत करेंगे और इनसे बातचीत करने के बाद हम सबसे बारी बारी से बातचीत करेंगे। भैया क्या शुभ नाम हुआ आपका?
शाहबाज अंसारी।
लोग बाग ये जानना चाहते हैं कि जो हार्ड सीट बनी हुई है नगीना लोकसभा सीट, तो इस बार जो मुस्लिम बहुसंख्यक वोट है किसकी तरफ जाने वाला है, किसका पलड़ा भारी करने वाला है?
भाई चंद्रशेखर आज़ाद को जाएगा पूरा वोट, पूरा मुस्लिम वोट भाई चंद्रशेखर आज़ाद का है।
हाँ,
पूरी नगीना लोकसभा का जो भी वोट है भाई, जिसका भी है, हिंदू मुस्लिम जो भी वोट है वो सब भाई चंद्रशेखर आज़ाद का वोट है वो सब।
ए, भाई साहब जानने का विषय इसलिए हो गया क्योंकि मुस्लिम समाज हमेशा से बदनाम रहा है सपा और बीएसपी को लेकर। वोट चाहे जहां वो डाले, चाहे जितनी ईमानदारी दिखाए, लेकिन लोग बात कहते हैं कि सपा में गया या बीएसपी में गया। तो इस बार जो है खुल के आप लोग बताएं कि आप लोग क्या कुछ करने वाले हैं आने वाले दिनों में जब लोकसभा चुनाव 2024 का मतदान होगा।
हम कुछ भी बस जो भी करेंगे, जो वोट करेंगे वो सिर्फ चंद्रशेखर आज़ाद को करेंगे, उसके अलावा कोई भी पार्टी को वोट नहीं करेंगे।
सब भ्रम में जी रहे हैं, भ्रम में है।
सब हाँ, सब भ्रम में, बाकी सब लोग के इसको वोट करेंगे उसको वोट करेंगे, कुछ नहीं, जो भी वोट है वो चंद्रशेखर आज़ाद का वोट है।
एक बड़ा सवाल है मेरा आपसे, ए, हाल ही में कुछ दिनों पहले आपने देखा होगा कि चंद्रशेखर आज़ाद जी जो कि आज़ाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वहीं पर समाजवादी पार्टी के जो इस समय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी से इनका पीडीए पे गठबंधन हुआ था, समझौता हुआ था। बाद में कुछ बातों के चलते इनकी अनबन हुई और दोनों अलग हो गए, यानी गठबंधन टूट गया। ऐसे में लोगों का कहना ये है कि इस बार जो है अखिलेश यादव अगर चंद्रशेखर आज़ाद से अलग हो गए हैं तो काफ़ी ज़्यादा अंतराल देखने को मिलेगा, क्योंकि समाजवादी में जाने वाले सारे मुस्लिम समुदाय के लोग।
कुछ कोई फर्क नहीं आएगा, नहीं कुछ भी नहीं होने वाला ऐसा, कुछ नहीं होने वाला।
कुछ भी नहीं।
जो भी वोट है वो सब चंद्रशेखर भाई आज़ाद को जाने वाला है, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला।
चलिए
कोई भी आ जाए, समाजवादी से आ जाएगा, कोई भी किसी भी प्रत्याशी को इस बार कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। भाई चंद्रशेखर आज़ाद इंशाअल्लाह विजय होंगे।
चलिए अब आपके ही बात पर बात करते हैं। चंद्रशेखर आज़ाद जी में कौन कौन सी खूबियां आपने देखी जिसके चलते आप तन मन धन से समर्पित हैं उनके प्रति?
जुझारू है, कर्मठ है, बहुत अच्छे नेता है, छोटे बड़े बच्चों बच्चों से सबसे मिलते हैं, किसी से किराया किनारा नहीं करते हैं, पढ़े लिखे हैं, वो एडवोकेट भी पहले थे, आज भी एडवोकेट है, काफ़ी हैं उनके अंदर।
आज भी हैं।
बाकी ऐसा कोई भी प्रत्याशी अभी हमने देखा नहीं है जैसा वो हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए आगे बढ़ते हैं। अ, हमारे साथ और कुछ सम्मानित बड़े बुजुर्ग हैं, इनसे भी जानने का प्रयास करेंगे इनका माहौल क्या है, क्या कुछ सोचते हैं, चुनावी सरगर्मियों में इस बार ये अपनी क्या भूमिका निभाने वाले हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका darshaknews24 में।
जी, चंद्रशेखर आज़ाद को वोट देंगे। पहले अखिलेश को देते थे, उनने आज तक लोग उसे ना करा, अब जब उसको ख़त्म मानकपुर से, और जी क्या नाम अखिलेश को इन्हें देंगे चंद्रशेखर रावण।
जी। हमेशा से अगर आपके समुदाय की बात की जाए तो बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी को लेकर बदनाम रहे हैं, तो इस बार क्या कुछ कहना चाहते हैं?
भाई चंद्रशेखर आज़ाद को इस वजह से वोट देंगे क्योंकि बड़े छोटे को सबको समझ रहे हैं, ठीक है जी, बड़े छोटे को सबको मिला के चल रहे हैं।
जी। हम्म। हाँ हाँ।
अखिलेश को इस वजह से वोट देते, वो हमारी पार्टी थी, लेकिन आज तक लोग उन्होंने हमारे लिए कुछ नहीं किया, ठीक है जी।
कुछ नहीं किया।
अब तक उसे ही वोट देते चले आ रहे थे हमारे बाबा दादा के ज़माने, दादा के ज़माने से कांग्रेस को देते थे, उसके बाद में अखिलेश को वोट दिया, आज तक अखिलेश को ही गया, लेकिन अब अखिलेश को छोड़ दिया,
हाँ हाँ। हाँ। हम्म। जी। कहीं ना कहीं आप कहना चाहते हैं कि हमने सिर्फ जिताने का काम किया है, उसके बदले बल्कि हमें कुछ मिला नहीं।
हाँ, कुछ नहीं मिला।
तो क्या कुछ उम्मीदें हैं इस बार चंद्रशेखर आजाद जी से, जिनको आप जिताना चाहते हैं?
मैं इनसे बहुत उम्मीद है, छोटे बड़ों को समझ रहे कि अगर कोई मामला अगर हमारे पास आया भी तो उनके पास जाएंगे, वो सुनवाई करेंगे हमारी, ऐसा लग रहा है, क्योंकि छोटे बड़ों को सबको मिला के साथ चल रहे हो, काबिलियत है उनके अंदर।
ये काबिलियत है। तो इस बार जो लोग बाग अपने अपने अलग अलग दावे नगी, नगीना लोकसभा क्षेत्र में ठोक रहे हैं, वो भ्रम में जी रहे हैं।
भरम में जी रहे, मुस्लिम वोट अब के किसी को नहीं है, चंद्रशेखर आज़ाद के सिवा किसी को वोट नहीं है कहीं का भी।
अरे ओम कुमार को बना के देख लिया,
हम्म,
और
तीन दफा बना दिया, एक दफा भी ना आया वही।
हाँ,
जी, इसके पहले अगर देखा जाए, पिछले पंचवर्षीय की बात अगर की जाए तो यहीं से गिरीश चंद्र बहुजन समाज पार्टी से बाजी मारे थे। क्या उनके द्वारा आप लोगों के प्रति कोई स्नेह या कुछ कार्य किए गए?
नहीं ये कुछ कहने का मतलब तो नहीं, लेकिन वोट जो आपके आपके ही नहीं देंगे। आगे।
चलिए चलिए ठीक है, ठीक है। एक भैया है, बिल्कुल बिल्कुल आ रहे हैं, आ रहे हैं, हम सबके सबके पास आ जाएंगे, सबके पास आ जाएंगे। भैया क्या नाम हुआ आपका?
मोहम्मद अरशद।
अ, क्या कुछ करने वाले हैं इस बार, क्योंकि लोगों की नज़रें इस बार नगीना लोकसभा में टिकी हुई हैं, लोग बाग जानना चाहते हैं और बहुत सारे लोग अपने अपने कयास लगा रहे हैं कि इस बार जो अपने मुस्लिम समाज के लोग हैं वो इस पार्टी में जा रहे हैं, कोई कह रहा है वो इस पार्टी में जा रहा है, लेकिन जा कहाँ रहे हैं, हकीकत बताइए सब लोगों को।
देखो जी, नगीना क्षेत्र के भी हम यूट्यूब पर देख रहे हैं और और क्षेत्र में भी देख रहे हैं, सिरकोट में भी हमने इनका वो देखा है।
हम्म हम्म हम्म
चंद्रशेखर के या मतलब जोर ज़्यादा है और हम यही चाहते हैं कि अपना भाई चंद्रशेखर जीते यहाँ से।
हम्म जी।
इस पार्टी से हम जान माल से तन मन से हम इनका साथ देंगे।
हम्म हम्म अच्छा, क्या कुछ उम्मीदें हैं जिसके चलते आपने उनको चुना?
हाँ, उम्मीद ये है कि हम पूरी उम्मीद है इस गांव बस्ती से भी और उनसे भी कि ये हमारे लिए कुछ करेंगे।
बहुत उम्मीद है इनसे, चंद्रशेखर आज़ाद जी।
चंद्रशेखर आज़ाद जी। वहीं पर लोग बाग अपने आंकड़े बता रहे हैं, कोई कह रहा है कि इस बार चंद्रशेखर आज़ाद यहाँ से दो से तीन लाख वोटों से आगे जीतने वाले हैं। वहीं पर विपक्षी दावा ठोक रहे हैं कि हम जो है इस बार मुस्लिम वोटों को लेकर के जो है ढाई तीन लाख वोटों से आगे जाएंगे। मतलब लोगों के अलग अलग दावे, हकीकत क्या है?
हकीकत यही है, चंद्रशेखर चार पाँच लाख से क्या छः सात लाख से जीतेंगे आपको। ये सब पूरी जनता इनके साथ ही है, चंद्रशेखर के साथ है, और हर गांव बस्ती से इन्हीं के साथ में है।
जी।
और हम भी जान माल से इनको ही लड़ाएंगे।
हाँ दोस्तों, ये है नगीना लोकसभा क्षेत्र की जमीनी हकीकत, देख लीजिए।
हाँ, पूरी उम्मीद है।
लोग बाग आपको दिखाएंगे नहीं, चकाचौंध में लोग बाग दिखाते हैं खबरें उल जलूल की, लेकिन हम बिना किसी लाग लपेट के जमीनी हकीकत दिखाने का काम करते हैं, जमीन से जुड़ी खबरें दिखाने का काम करते हैं। आप देखिए कि दरअसल लोगों के रुझान क्या है, लोगों के बयान क्या है। क्या नाम हुआ आपका?
मुशर्रफ अंसारी।
आप अपने विचार रखें, क्या विचार हैं लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर?
लोकसभा की जो नगीने की सीट है ये तो चंद्रशेखर आज़ाद की ही निकलेगी, सौ परसेंट निकलेगी, क्योंकि ये टोटल जो रुझान है वो चंद्रशेखर का है।
हम्म हम्म जी,
हर हर बिरादरी का वोट डलेगा इनको। ये युवा नेता हैं, इनके अंदर कुछ कर गुजरने की तमन्ना है और हम भी इनके साथ जान माल के साथ तैयार हैं, बिल्कुल तैयार है।
तैयार। खूबियां क्या देखी, खूबियां जानना चाहते हैं कि आखिर एक एक ऐसा नेता अचानक आया जो कि ना तो कोई पद में है, सिर्फ अधिवक्ता है, उसके बाद ना है ना मंत्री है, ना विधायक है, ना सांसद है, कुछ भी नहीं है, उसके बाद लोगों को दिलों पे छाप छोड़ गया।
युवा है जो कुछ नहीं होने के बावजूद इतना कर कर सकता है तो कुछ पावर में आने के बाद तो जरूर करेगा, ये भरोसा है हमें, ये उम्मीदें हैं।
बहुत ये उम्मीदें हैं। चलिए ठीक है भैया, क्या नाम हुआ आपका?
मोहम्मद अफसार।
आपकी क्या विचार है लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर, क्या सोचते हैं आप?
बस चंद्रशेखर आज़ाद को देखना चाहते हैं हम तो।
हाँ, आप भी बता दीजिए कि आपने क्यों पसंद किया।
जी। बस उनके अंदर क्वालिटी है, नई सोच है, नई उम्मीद है उनसे।
हाँ हाँ हाँ
और आज तक कोई विधायक या एमपी इधर नहीं आया गांव में हमारे, वो आए सब कुछ जोड़ के गए, उनके अंदर ये क्वालिटी है।
हम्म, जी, क्योंकि आप लोगों को आप लोगों को देखा भी गया, लोग बाग जानते हैं, कहे ना कहें, हमेशा से सिर्फ आपने वोट देने का काम किया है, वोट देकर सत्ता शासन सौंपाने का काम किया है, उसके बदले में आपको क्या मिला क्या नहीं मिला ये आप जानते हैं, मैं इसमें कुछ नहीं कह सकता।
छोटे बड़ों का मान सम्मान
क्या मिला आपको ये तो आप समझ सकते हैं, लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद जी से आपको क्या लगता है कि जो कुछ आपने खोया वो दोबारा आपको मिल पाएगा?
हाँ इंशाल्लाह देखो मिलेगा ज़रूर, उम्मीद है उनसे।
उम्मीद है
जी। और इंशाल्लाह वे करेंगे भी कुछ, ऐसा नहीं है नहीं करेंगे, करेंगे भी है। वह हर हर आदमी हर व्यक्ति के साथ खड़े रहते हैं हर टाइम।
चलिए, ये वास्तविक तस्वीरें आप नगीना लोकसभा क्षेत्र से देख रहे हैं। क्या नाम हो भैया?
भैया मेरा नाम महेश चंद है।
जी, आपकी क्या विचार है?
भैया चंद्रशेखर को देंगे वोट, और क्या देंगे?
चंद्रशेखर।
गिरीश चंद को देख के देख लिया, ओम कुमार को देख लिया, कोई हमारे गांव में ना कोई मर रहा जी रहा, कोई खाना, कोई कुछ नहीं। लॉकडाउन लगा, नोटबंदी हुई, कोई आया हमारे गांव में? कोई गरीब मर रहा है, भुक्का है, किसी चीज़ से मर रहा है, कोई किसी का कोई पता नहीं। चंद्रशेखर तो उम्मीद है, चंद्रशेखर को वोट देंगे।
अच्छा ये बताइए, एक बात मेरे जहन में चल रही है कि वोट इस बार जो आप लोग देंगे वो जातीय समीकरण से देंगे या विकास के मुद्दों पर देंगे, जैसे शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार?
हाँ, उनसे उम्मीद है, शिक्षा की उम्मीद है उनसे।
जी। और क्या खूबियां देखी आपने उनमें?
खूबियाँ है, नवयुवक हैं।
अच्छा, सिर्फ नवयुवक देखकर या फिर कुछ क्वालिटी भी है?
हाँ, नहीं नहीं, क्वालिटी नवयुवक देखते हैं, सबका साथ है, सबका मान सम्मान करते हैं छोटे बड़ों का।
हम्म।
और गिरीश चंद को बनाया कोई तो आगे देखता नहीं है यहाँ बिल्कुल भी।
हाँ।
ओम कुमार को भी देख लिया, तीन दफ़ा बन गया, चार दफ़ा आपका कपड़ों पर दाग ना लगना चाहिए। वह हर दफ़ा कपड़ों पर दाग ना लगना, कोई और दूसरे का नंबर आने का नहीं आने का।
तो कुल मिला के बिल्कुल संशय मुक्त हैं आप कि जो हमारे साथ हमेशा से छलावा हुआ है वो इस बार चंद्रशेखर आज़ाद जी से नहीं होने वाला है।
बिल्कुल चंद्रशेखर आज़ाद। हाँ, केतली को वोट देंगे भैया हम।
वोट देंगे। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। थोड़ा अपने सहयोगी से कहेंगे इधर आ जाएं और हमारे साथ कुछ और सम्मानित हमारे बड़े भाई और कुछ हमारे सम्मानित बड़े बुजुर्ग हैं, उनसे जानने का प्रयास करेंगे। बड़े भैया हमारे साथ आइए, इनसे मिलाने का काम करते हैं। ये अपना क्या ओपिनियन रखते हैं? भैया क्या परिचय हुआ आपका?
मेरा नाम मोहम्मद फुजैल,
जी।
मैं यहीं नहटौर विधानसभा नगीना लोकसभा क्षेत्र का रहने वाला हूँ, बेगराजपुर गांव का रहने वाला हूँ।
हाँ जी। भैया लोकसभा चुनाव बेहद नज़दीक है और लोगों की निगाह इस बार नगीना लोकसभा सीट में टिकी हुई है। लोग बाग जानना चाहते हैं कि जिस तरह से वोटों का तुष्टिकरण होता रहा है और अगर विशेषकर मुस्लिम समुदाय की अगर बात की जाए तो इतने ज़्यादा वोट हैं नगीना लोकसभा में और जो कि निर्णायक भूमिका निभाते हैं, किसी को भी यहाँ से नगीना की धरती से उठा के चाहे वो विधानसभा हो और चाहे संसद तक भेजने का काम करते हैं। तो इस बार क्या रुझान है, क्या कुछ करने वाले हैं आप लोग नया?
देखिए, नगीना लोकसभा सीट ही नहीं, पूरा पश्चिमी Uttar Pradesh, ये मुसलमान और दलित, ये दो लोग यहाँ पे इतने हैं कि ये अपने बलबूते पे किसी को भी सांसद या विधायक बनाना बना सकते हैं, ठीक है।
जी। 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 बिल्कुल बिल्कुल।
और रही बात इनको, लेकिन हिस्सेदारी नहीं मिलती है।
हम्म।
अब देखिए, India गठबंधन जो हुआ है उसमें चंद्रशेखर को नहीं लिया गया है और एमआईएम को नहीं लिया गया है।
हम्म।
तो ये साफ जाहिर है कि दलित और मुसलमान इन दोनों को या तो देखना नहीं चाहते हैं ऊंचा अपने से, ये इनको हिस्सेदारी ही नहीं देना चाहते हैं। बस इनको क्या करना है कि इनसे वोट लो और इनको दबा के रखो। हमेशा मुसलमानों को, दलितों को, यानी जो नीचे वर्ग के लोग हैं उनसे सिर्फ वोट लेने का काम करते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं करते हैं।
हम्म। हम्म।
अब उम्मीद थी कि India गठबंधन में जो है हो सकता हो कि चंद्रशेखर आज़ाद को मिल लिया जाए, ओवैसी को भी लिया जाए, तो उससे मजबूती के साथ वो लड़ा जा सकता था।
हम्म।
अब ये जो है सिर्फ अपनी राजनीति कर रहे हैं, न तो मुसलमान को देख रहे हैं न दलित को देख रहे हैं। सिर्फ एक सीट नगीना लोकसभा India नहीं छोड़ सकी है, चंद्रशेखर के लिए छोड़ी जा सकती थी ना एक सीट, या Bijnor की कोई सीट आप कि, किसी छोड़ देते, उस पर किसी दलित को उतार देते India गठबंधन की तरफ से।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो ये है। अब हम लोग जो है ऐसा नहीं करेंगे कि भाई हम इस चीज़ की ज़िम्मेदारी लें कि भाजपा को हमें हराना है। भाई हम क्यों इस चीज़ की ज़िम्मेदारी लें कि भाजपा को हमें ही हर-, हराना है?
बिल्कुल पर्सनल विरोध, बिल्कुल बिल्कुल
भाई हमें तो सिर्फ ये करना है कि अपने कैंडिडेट को जिताना है, हराना किसको है ये नहीं देखना है।
बिल्कुल।
हमें सिर्फ अपने कैंडिडेट को जिताना है और वो कैंडिडेट कौन बेहतर होगा, वो अब जितने कैंडिडेट इस वक्त हैं नगीना लोकसभा सीट पे, उसमें हमें जो नज़र आते हैं वो चंद्रशेखर ही आते हैं, क्योंकि India गठबंधन को वोट नहीं जाएगा इस बार। उसने क्योंकि हमारे साथ नाइंसाफ़ी की है, हम इस उम्मीद में थे कि वो हमें जो है हिस्सेदारी देगा India गठबंधन, लेकिन उसने नहीं दिया, तो इसलिए वोट अब चंद्रशेखर को ही जाएगा यहाँ से।
चंद्रशेखर को जा रहा।
जी।
ए, अगर Nageena की बात जहां पर आती है तो आप लोगों ने ही सबकी नैया पार लगाई है, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी रही हो, चाहे समाजवादी पार्टी रही हो, चाहे बहुजन समाज पार्टी रही हो, क्योंकि आप लोगों ने ही बहन कुमारी mayawati जी की राजनीतिक शुरुआत यहीं से करवाई थी आप लोगों ने और संसद तक भेजने का काम किया था। तो क्या वही इतिहास बहन कुमारी mayawati जी वाला आप chandrashekharazad जी के साथ दोहराना चाहते हैं?
हम चाहते हैं कि कोई दलित और अपने बीच का कोई आदमी उठे और वो हमारी नुमाइंदगी करे संसद में, विधानसभा में, ताकि हमारी आवाज़ भी ऊपर तक पहुंच सके। जो इस वक्त इतना परेशान दलित है, सिर्फ मजदूरी में लगा हुआ है, मुसलमान है वो भी मजदूरी में लगा हुआ है, तो वो ऊपर जो जाएगा वो इन्हीं लोगों से जाएगा, जैसे chandrashekharazad जी हैं और दूसरे लोग हैं, मुसलमानों में पार्टियां हैं, तो वो जब हम उनको मजबूत करेंगे तो उसके बाद हम खुद ब खुद मजबूत हो जाएंगे। ये है।
पहले की राजनीति की अगर बात की जाए, आज से 16 साल पहले पीछे चलते हैं, 16 से 17 साल पीछे चलते हैं, पहले की राजनीति में और आज की वर्तमान राजनीति में कितने फासले देखने को मिल रहे हैं?
देखिए, ज़मीन आसमान का फ़र्क हो गया पहले की राजनीति में और इस राजनीति में। सबसे बड़ा फ़र्क यह हो गया कि पहले जो राजनीति हुआ करती थी वो जान, जानी दुश्मनी की राजनीति नहीं हुआ करती थी। अब साहब 15-16 साल पहले जाइए तो क्या होता था कि दो कैंडिडेट खड़े हुए हैं, अब वो दिन में दोनों कैंपेन करते हैं, इलेक्शन का कैंपेन होता है और अपना अपना प्रचार करते हैं, तो माइकों से एक दूसरे के ख़िलाफ़ बोलते हैं और जब श-, रात होती है, शाम होती है, वो दोनों एक टेबल पे बैठ के चाय पीते हैं। और असल राजनीति यही है। अब राजनीति क्या हो गई है, वो जानी दुश्मनी हो गई है कि भाई अगर मेरे ख़िलाफ़ वो इलेक्शन लड़ रहा है तो अब उससे जानी दुश्मनी हो गई, अब उसको साइड लगाने की राजनीति होती है। ये है राजनीति। अब जो है राजनीति बिल्कुल पलट गई है और ये राजनीति राजनीति नहीं होती है, ये तो दुश्मनी होती है, ये तो एक लड़ाई होती है। और राजनीति में जानी दुश्मनी ये लड़ाई नहीं होती है, वो एक सिर्फ लोगों की नुमाइंदगी, लोगों की नुमाइंदगी करने की बात है, उसमें दुश्मनी या लड़ाई की कोई बात नहीं होती है। ये गलत तरफ रुख हो गया राजनीति का।
अगर उ-, उस दौर में चले तो पहले ये कहा जाता है कि पहले जब राजनीति की शुरुआत होती थी, कोई भी राजनीति में आता था या चुनाव वगैरह होते थे तो लोग बाग सिंबल पे वोट दिया करते थे, लेकिन आज जाति धर्म और मजहब पे जो है लोग बाग वोट कर रहे हैं, तो क्या ये सही है?
नहीं, ये चीज़ सही नहीं है कि किसी को धर्म के नाम पे या ज़ात के नाम पे वोट दिया जाए। वोट जो दिया जाए वो दिया जाए विकास के नाम पे, कि कितना काम किसने किया है उस पर वोट दिया जाए। असल में ये क्या है कि भाई वो मुसलमान है तो हम उसको वोट देंगे, वो दलित है तो हम उसको वोट देंगे, वो हिंदू है तो उसको वोट देंगे, नहीं, ये नहीं। अब ये देखना है कि काम किसने किया है और कितना किया है, इस एतबार से वोट दिया जाए। ये
तो कुल मिला के चंद्रशेखर आज़ाद जी यहाँ से इस बार बाजी मारने वाले हैं।
देखिए, हमारा तो यही रुझान है और यही कोशिश है कि चंद्रशेखर आज़ाद ही बने, क्योंकि वो एक लड़ाई लड़ने वाले लोग हैं। वो सिर्फ दलित को नहीं देख रहे हैं, वो सिर्फ मुसलमान को नहीं देख रहे हैं, वो देख रहे हैं कि किसके ऊपर जुल्म हो रहा है, किसको दबाया जा रहा है, किस बहन के साथ अन्याय हो रहा है, नाइंसाफ़ी हो रही है, तो वो उस चीज़ की लड़ाई लेके चल रहे हैं। वो ऐसा नहीं है कि बस सिर्फ एक तबके की या एक ज़ात की किसी की लड़ाई लेके चल रहे हैं।
जात विशेष,
हाँ, तो वो जो है सबकी लड़ाई लड़ते हैं, वो हर किसी के साथ खड़े हुए नज़र आते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि कम अज़ कम वो उनकी एक ही सीट तो है, लेकिन उससे सरकार किसी की बनेगी और गिरेगी तो नहीं है, लेकिन एक आवाज़ संसद में हमारी पहुँचेगी, जो सही आवाज़, जो सही नुमाइंदगी हमारी संसद में करेगा, वो आवाज़ वहाँ पे पहुँचेगी।
बिल्कुल, हम्म हम्म बिल्कुल।
तो इसलिए हमें मजबूती लगेगी कि हमारी एक आवाज़ वहाँ पे उठ रही है। अगर हमारे क्षेत्र में किसी के ऊपर अन्याय होगा, किसी के ख़िलाफ़ कोई नाइंसाफ़ी होगी, किसी पर जुल्म होगा, तो वो जो है वहाँ पे उसकी आवाज़ उठाएंगे तो हमें खुशी होगी, हम अपने आप में मजबूत नज़र आएंगे। ये है।
चलिए ठीक है। तो दोस्तों बता दें कि आज हम आप लोगों को Uttar Pradesh के Bijnor जिले के नगीना लोकसभा क्षेत्र से तस्वीरें दिखा रहे थे। बता दें कि लोगों की निगाहें इस बार इस वक्त जो है नगीना लोकसभा में टिकी हुई है। लोग बाग जानना चाहते हैं कि इस बार नगीना लोकसभा की राजनीति में क्या कुछ होने वाला है। आप लोगों ने बाखूबी सुना। फिलहाल आप लोगों की राय क्या है कमेंट के रूप में जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी दूसरी ग्राउंड जीरो रिपोर्ट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।